परिवार नियोजन के बहुत से तरीके हैं और उन में से एक तरीका है कौपर्टी अगर इसे तुम लगवाना चाहो तो प्रसव के 48 घंटे के अंदर लगवा सकती हो या फिर बच्चा पैदा होने के 6 सबता बाद या डेड़ मेने के बाद लगवा सकती हो और इसे 5 या 10 वर्षों के लिए लगाया जाता है एक इंजिक्षन आया है जिसे हम अंतरा कहते हैं और ये हर 3 मेने पर लगवाना पड़ता है लेकिन इसे तुम प्रसव के 6 सबता के बाद ही लगवा सकती हो इसे मा के दूद या उसके गुडवत्ता में कोई कमी नहीं आती है छाया नाम के गोली आती है अगर तुम लेना चाहो तो प्रसव के बाद ले सकती हो अगर इसे लेना ही है तो प्रसव के बाद के शुरू के 3 मेने में सबता में 2 बार गोली लेनी होगी और फिर उसके बाद सबता में 1 गोली लेनी होगी और इसके अलावा P.O.P. भी ले सकती हो और इन दोनों गोलियों में से चाहे जिस गोली का भी इस्तेमाल करो इसके साथ ही तुम अपने बच्चे को स्पिनपान भी करा सकती हो इसके अलावा तुम लोग कॉंडम तो जानते ही हो और जब तुम दोनों को लगे कि तुमहारा परिवार अपूरा हो चुका है तो तुम दोनों मेंसे कोई भी नस्बंदी करवा सकते हो लेकिन हां, ये याद रखना कि नस्बंदी परिवार नियोजन का एक स्थाई तरीका है और इसे तुम प्रसव के बाद भी करवा सकती हो